अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheDebate. बहनों भाइयों, हाथरस कांड ने एक बार फिर से आध्यात्मिक दुनिया का सामाजिकता के साथ का जो संबंध है वो बड़ा व्यापक, राजनीतिक और कई बार बहुत ही दुष्परिणामों से भरा हुआ है। आज हम लोग हाथरस कांड के परिप्रेक्ष्य में इस बात की चर्चा करेंगे कि बाबाओं का बाजार कितना बड़ा है, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से और राजनीतिक रूप से। ये एक इस तरह का राजनीतिक आर्थिक गठजोड़ हो गया है कि इसमें आम आदमी तो प्रभावित हो रहा है, लेकिन खास आदमी यानी पॉलिटिकल क्लास इसका बेनिफिशियरी है। आज चर्चा हम इन बाबाओं के पाखंड, इनके बाजार और इनके इन्फ्लुएंस पर करने वाले हैं कि किस तरह पाखंड फैलाकर ये देश भर में अपना ताना बाना फैलाए हुए हैं। बहनों भाइयों, आज हम खुली चर्चा होगी बाबाओं के बाजार पे। आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये सूरजपाल उर्फ नारायण साकार उर्फ विश्वहरि ब्रह्मांड क्रिएटर, ये कोई एक, एक ही बाबा है। दरअसल पूरा हिंदू समाज, आप मोटे तौर पर अगर आकलन करें और इस सच को स्वीकारना चाहें, तीन हिस्सों में बटा हुआ है। एक अपर कास्ट यानी सवर्ण, पिछड़ी जातियां नंबर टू, और उसके बाद आते हैं दलित और आदिवासी। बहनों भाइयों, ये तीनों कम्युनिटी में आपके देखते देखते इनके बाबा अलग हो गए हैं, इनके आध्यात्मिक गुरु अलग हो गए हैं, इनकी अपनी प्रचलित धार्मिक मान्यताएं भी अलग हो गई हैं। जो अपर कास्ट के बाबा हैं उन बाबाओं का सिस्टम अलग है, पिछड़ी जातियों के बाबा हैं उनका अलग सिस्टम है, और जो दलित और आदिवासियों के आध्यात्मिक गुरु हैं उनका अलग सिस्टम है। इस सिस्टम में कौन कहाँ खड़ा हुआ है, काम सब एक जैसा कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कोई आध्यात्मिक शक्तियों से और चमत्कारिक शक्तियों से लैस है और दूसरा उससे लैस नहीं है। सबका बाजार और सबके कार्य की प्रणाली एक जैसी है। अब मिसाल के तौर पर सूरजपाल उर्फ जाटव उर्फ नारायण साकार को अगर लें एक उदाहरण के तौर पर, तो ये सज्जन जिनकी वजह से इतनी बड़ी दुर्घटना हुई, इतने लोग मारे गए, ये दलित, आदिवासी और पिछड़ी जाति के कम्युनिटी के बाबा हैं। ये उनको रिप्रेजेंट करते हैं, ये उनको देखते हैं, ये उनके गुरु हैं और वो अपनी कम्युनिटी में उसी भाषा में रिप्रेजेंट करते हैं। उनके लोगों को उनकी बात समझ में आती है।
इन बाबाओं के साथ क्या है, जो शेड्यूल्ड कास्ट कम्युनिटी के हैं या ओबीसी हैं, इनका कोई इकोसिस्टम नहीं है, इनको सरकारों की प्रोटेक्शन नहीं हासिल है, इनकी रूलिंग पार्टीज से इनको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिला हुआ है, या इनके महिमा मंडन का कोई बड़ा इनके पास अपना मीडिया वर्ग नहीं है। अब वहीं अपर कास्ट के बाबाओं का आ जाइए, बिल्कुल काम यही कर रहे हैं, रोल डिफरेंट है। आलिशान शानदार 5 स्टार पंडाल मिलेंगे, बड़े बड़े जेट विमानों से घूमेंगे अपर कास्ट के बाबा, और उनके कार्यक्रमों में जाने वाले भी अधिकांश अपर कास्ट होंगे, या इधर की इस तरफ से भी जाते हैं लोग, कई दोनों जगह जाते हैं, पर अधिकांश वही लोग होंगे जो वहाँ जाते हैं। अब उदाहरण के तौर पर बागेश्वर बाबा का ले लीजिए, उनके यहाँ जाने वाले कम्युनिटी कौन है? प्रदीप मिश्रा जो कथावाचक हैं उनके यहाँ जाने वाले कौन हैं? मुरारी बापू के यहाँ जाने वाले कौन हैं? वो एक अलग कम्युनिटी है। आज मुझे कोई बता रहा था कि पंजाबियों में भी एक कोई गुरु जी आ गए हैं, वो केवल वीआईपी 100-150 अरबपति करोड़पतियों को ही केवल प्रवचन उनके शिष्य लोग सुनाते हैं। वो अभी दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके शिष्यों ने ही परंपरा शुरू कर रखी है और केवल 100-150 लोगों के बीच ही वो कार्यक्रम करते हैं। वो कौन? चुनिंदा लोगों के बीच। वो एक अलग इकोसिस्टम के लोग होंगे जिनके साथ police protection, government protection, ruling party protection, एक इकोसिस्टम होता है। इन बाबाओं के साथ का डिफरेंट है एकदम, इनको कभी इस तरह के प्रोटेक्शंस नहीं रहते। अब के पहले किसी ने सूरजपाल जाटव उर्फ नारायण साकार का नाम बहुत कम लोगों के बीच था, कम लोग मीन्स जो इकोसिस्टम उनकी कम्युनिटी में तो था, और आज से नहीं, पिछले 15, 17, 18 सालों से राजस्थान में कार्यक्रम, मध्य प्रदेश में कार्यक्रम, UTTAR PRADEsh में कार्यक्रम, दिल्ली में कार्यक्रम, उत्तराखंड में कार्यक्रम, बिहार में कार्यक्रम, कई जगहों पर, मध्य प्रदेश में भी, लेकिन कोई जानता नहीं था इनको। अब जानना कब से शुरू हुआ? जब ये घटना कारित हो गई। बहन भाई, ये पाखंड का बाजार है। ऐसा नहीं कि सूरजपाल जो काम कर रहे थे बागेश्वर बाबा वो काम नहीं करते, या प्रदीप मिश्रा वो नहीं कर रहे हैं। श्री श्री रविशंकर को देख लें या जग्गी जी को देख लें, उनका क्लास अलग है। उनके यहाँ कभी ये लोग नहीं जाते मिलेंगे, शेड्यूल्ड कास्ट के या ओबीसी के। थोड़ा आज कड़वी सच्चाई है, थोड़ा लोगों को हजम करने में मुश्किल होगी, लेकिन बहनों भाइयों हकीकत यही है। हिंदू समाज की यह हकीकत है कि वो तीन खानों में बटी हुई कम्युनिटी है और तीनों ने अपने अपने अलग अलग आध्यात्मिक गुरु, बाबा, चमत्कार, ईश्वर, ब्रह्मांड क्रिएटर, सबने अलग अलग खोज रखे हैं। क्या करते हैं बागेश्वर? उनके उनके भाई के अभी कारनामे आपको पता ही होंगे। एक एक्शन हुआ, कट्टा लेके पूरे इलाके में बागेश्वर धाम के आसपास घूमते हैं, कितनी बार पकड़े गए, किसी के घर पहुंच के कुछ भी कांड कर डालते हैं, पर कोई एक्शन नहीं हुआ।
तो आपको क्या लगता है कि इनके खिलाफ एक्शन होगा सूरजपाल पे? जब से पता चला है कि सूरजपाल का सोशल इन्फ्लुएंस कितना बड़ा है, सरकार पीछे हट गई है, कार्रवाई नहीं कर सकती। क्यों नहीं करेगी? इतना बड़ा वोट बेस है, इमोशंस हर्ट होंगे किसके? शेड्यूल्ड कास्ट कम्युनिटी के, ओबीसी कम्युनिटी के, जो जिनके अध्यात्म को वो सूरजपाल रिप्रेजेंट करते हैं। तो सूरजपाल कोई एक व्यक्ति का नाम हो सकता है, लेकिन बहनों भाइयों ये काम सब एक जैसा कर रहे हैं। वही पर्ची निकालना, उसी तरह से बोलना, खुद को ईश्वर के रूप में प्रस्तुत करना और अपनी कम्युनिटी के लोगों के आध्यात्मिक ईगो को शांत करना, आध्यात्मिक भूख को खत्म करना। और इस देश में अगर आपको धर्म के नाम पर बेचने की कला आ जाए, वही ये पाखंड है, वही ये कथावाचन है। आप मुझे बताइए कि कौन सा ऐसा कथावाचक है जो अपशब्दों का इस्तेमाल न करके, कंट्रोवर्शियल विषयों पर चर्चा न करके रहता हो। अभी हाल ही में प्रदीप मिश्रा ने कितना गंदा घिनौना घटिया बयान दिया। ये इनकी आदत है। क्यों? क्योंकि अगर गलत ऐसी चीज़ें बोलेंगे मीडिया में आएंगी, मीडिया में आएंगी तो उनकी चर्चा होगी और कथा की फीस बढ़ेगी। जो कथाओं के आयोजक हैं वो सुन रहे होंगे DEBATE, उन्हें पता है कि बाबा कितने पैसे लेते हैं, बिना पैसा एडवांस लिए ये निकलते नहीं हैं आश्रमों से। इनका न नर में विश्वास है, न नारायण में विश्वास है, न सत्य पर विश्वास है, न इनका भगवान पर आस्था है। ये एक स्टोरी टेलर है, इनको बेचना आता है और आपको सुनना आता है। तो आपके पास पैसे हैं तो बड़े आदमियों के बाबा अलग हैं, पिछड़ी जातियों के बाबा अलग हैं। कौन थे राम रहीम? रामपाल बाबा का आपने देखा ही होगा। आशाराम क्या थे? ये भी वही हैं। तो ये पाखंड का बाजार खुला हुआ है। अनपढ़, अशिक्षा, ग्रामीण पृष्ठभूमि और धर्मांधता और अपने जिंदगी के हर सुख दुख में उन चमत्कारों की उम्मीद लगाना जो कभी सरकारों का दायित्व है करने का, वह बाबाओं के यहाँ तलाशते हैं कि बाबा अगर कोई पानी दे देगा और मैंने पी लिया या पी ली मैंने तो मैं ठीक हो जाऊंगा। यही पाखंड है और इसी पाखंड का फायदा सूरजपाल भी उठाते हैं, शास्त्री भी उठाते हैं और दूसरे लोग भी उठाते हैं। तो आज चर्चा हम इसी पाखंड के बाजार पर करने वाले हैं। सबके अलग-अलग इकोसिस्टम है और सच्चाई ये है। तो लोग जो चार दिन से ये तलाश रहे हैं कि कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, कौन कार्रवाई का साहस जुटाएगा? पॉलिटिकल क्लियरेंस नहीं है, इसलिए सूरजपाल पर एक्शन नहीं है। बयान सुने, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
बाबा का वीआईपी कल्चर हो, चाहे नेता का हो, चाहे किसी का हो, इस प्रकार एक आडंबर बनाना कि असली नकली सुरक्षा कर्मियों की फौज, सायरन बजाना, समानता के भाव के साथ काम करना है, चाहे बाबा हो, चाहे नेता हो, चाहे कोई भी हो, ये परंपराएं हमारे संविधान के ताने बाने के विपरीत हैं।
बाबाओं का जाल पिछले कई वर्षों से फैला हुआ है। उसमें कुछ बाबा ऐसे हैं जो अच्छे भी हैं, लेकिन कुछ बाबा ऐसे हैं जिन्होंने पूरे माहौल को एकदम गंदा कर रखा है, माहौल को एकदम खराब कर रखा है। लेकिन सरकार क्यों नहीं चेतती है, प्रशासन क्यों नहीं चेतता है? जब इस तरीके के वारदात होते हैं तो बाबाओं का नाम एफआईआर में से गायब रहता है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती।
बाबाओं से सवाल जरूर पूछा जाना चाहिए कि आप अगर भक्तों को बुला रहे हैं तो उनको सुरक्षित क्यों नहीं रखना चाहते? देश के संविधान के हिसाब से आप क्यों नहीं चलना चाहते हैं? आप संविधान से ऊपर क्यों समझते हैं अपने आप को? जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, इस तरीके के आयोजनों में तमाम तरीके की ढिलाई बरती जा रही है।
बहनों भाइयों, DEBATE के प्रारंभिक उद्बोधन में मैंने आज ज़रूरत से अधिक समय लिया, लेकिन मैं आपको इसकी पृष्ठभूमि से वाकिफ कराना चाहता था। तब इस चर्चा को आज आगे बढ़ाते हैं। राजेश चौधरी हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं। डॉक्टर उमाशंकर पांडे Congress के प्रवक्ता हैं। मनोज यादव Samajwadi Party से हैं। स्वामी कृष्णानंद जी महाराज हैं, जाने माने आध्यात्मिक गुरु हैं और महामंडलेश्वर हैं, मेरे साथ इस कार्यक्रम में मौजूद हैं। और अजय गौतम जी जाने माने धर्मगुरु हैं, ये भी मेरे साथ मौजूद हैं। और VIRENDRA SINGH जी हमारे स्टेट हेड। आप सभी का धन्यवाद इस सामाजिक राजनीतिक परिचर्चा का हिस्सा बनने के लिए। राजेश चौधरी।